हर खानदान में एक ऐसा शख्स जरूर होता है जो सारी लड़ाइयां आपस में करवा करके फिर से कहता है कि मेरी दिली ख्वाहिश से इच्छा है कि आप सब मिलजुल करके रहें। ऐसे लोगों को जल्दी से जल्दी पहचानें और दूर करें अपनी जिंदगी से। नमस्कार, मैं हूं Kamal shrimali, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल में और शुक्र के मिथुन राशि में प्रवेश के इस विशेष एपिसोड में। यह एपिसोड आपकी राशि, नाम राशि अर्थात मून साइन पर आधारित है। वैदिक Jyotish के अनुसार शुक्र ग्रह बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि यह आपको भौतिक सुख सुविधाएं प्रदान करता है। मान्यताओं के अनुसार शुक्र दैत्यों के गुरु हैं। आपकी कुंडली में शुक्र के शुभ प्रभाव से सांसारिक सुख और ऐश्वर्य प्राप्त होता है। शुक्र के प्रभाव वाले विशेष रूप से paintings, dance, cinema, theatre, art, designing इन क्षेत्रों से संबंध रखते हैं। एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री या शो बिजनेस से संबंध रखते हैं। वहीं इसके अशुभ प्रभाव से मनुष्य में संस्कारहीनता, यौन जनित रोग तथा परिवार में बिखराव की स्थिति निर्माण हो जाती है, निर्मित हो जाती है। जन्म कुंडली में विशेष रूप से शुक्र की स्थिति आपके वैवाहिक जीवन की दशा भी तय करती है कि आपका वैवाहिक जीवन कैसा बीतेगा, ये आपकी कुंडली में शुक्र पर डिपेंड करता है। आइए अब बात करते हैं शुक्र के साथ में युति करने वाले ग्रहों के प्रभाव के बारे में, क्योंकि कुंडली में बनने वाले हर योग का कोई न कोई प्रभाव हमारे जीवन पर जरूर होता है। ग्रहों की चाल ही आपको बुरा करने की ओर या फिर अच्छा करने की ओर प्रेरित कर सकती है। शुक्र के मिथुन राशि में प्रवेश करने से सूर्य और बुध के साथ में युति हो जाएगी। इस युति का क्या परिणाम मिलेगा, सबसे पहले यही जान लेते हैं। शुक्र और सूर्य की युति Jyotish में ये एकमात्र ऐसी युति है जो दो शुभ ग्रहों की युति होती है, किंतु इसका फल अशुभ होता है क्योंकि शुक्र सूर्य के समीप आकर के अस्त हो जाते हैं और अपना शुभ फल खो देते हैं। शुक्र व सूर्य की युति दाम्पत्य सुख के लिए बड़ी अशुभ मानी जाती है। अधिकांश कुंडलियों में जिनमें सूर्य और शुक्र की युति होती है वहां दाम्पत्य सुख में बहुत परेशानी आती है। उनका विवाह देरी से होता है और उन्हें शुक्र संबंधी रोगों के कारण दुख भी उठाना पड़ता है, कष्ट भी उठाना पड़ता है। और यदि किसी पुरुष की कुंडली में हो तो उस व्यक्ति को स्पर्म्स काउंटिंग में बहुत तकलीफ होती है और ऐसी स्थिति में फिर इलाज करवाने के बाद ही संतान प्राप्त हो सकती है। अब बात करते हैं शुक्र और बुध की युति के बारे में। शुभ ग्रह बुध और शुक्र की युति से बनने वाला योग है लक्ष्मी नारायण योग। बुध बुद्धि और विवेक या हास्य का कारक है, तो शुक्र सौंदर्य, भोग विलास, सुख सुविधाओं का कारक है। लक्ष्मी योग में बुध को विष्णु और शुक्र को लक्ष्मी की श्रेणी दी गई है। इन दोनों ग्रहों का आपसी संबंध शुभ फल प्रदान करता है। यह योग सुख सौभाग्य को बढ़ाने वाला योग है। अब यही प्रेम, सौंदर्य, कला और भौतिक सुखों का कारक शुक्र ग्रह 13 July 2022 की प्रातः दस बजकर के पचास मिनट पर मृगशीर्ष नक्षत्र के तीसरे चरण में आ जाने से मिथुन राशि में प्रवेश हो जाएगा और 7 august 2022 की प्रातः पाँच बजकर के बीस मिनट तक मिथुन राशि में गतिशील रहेंगे। मृगशीर्ष नक्षत्र के स्वामी हैं मंगल और मिथुन राशि के स्वामी है बुध। शुक्र मिथुन राशि में प्रवेश करके वायु तत्व से संबंध जोड़ेंगे। तो आइए जानते हैं कि शुक्र के मिथुन राशि में गोचर का आपकी राशि पर क्या प्रभाव पड़ने वाला है, आपको क्या मिलने वाला है। आरंभ कर रहा हूं मेष राशि से। आपकी मेष राशि से पराक्रम भाव में थर्ड हाउस में गोचर व शुक्र का प्रवेश होगा। इससे फ्रेंड्स की संख्या में वृद्धि होगी, वहीं शत्रु हार जाएंगे या शत्रु शांत हो जाएंगे। फाइनेंशियल गेन होगा, आपका कॉन्फिडेंस और आपकी डेयरिंग बढ़ जाएगी। घरेलू हेल्पर या नौकर चाकर का सुख मिलने लगेगा और मान सम्मान में वृद्धि होने लगेगी। और इसी समय काल में भाग्य का उदय भी कहा जाता है। और यदि आप गवर्नमेंट कर्मचारी है, सरकारी कर्मचारी है, तो सरकारी सहयोग प्राप्त हो सकता है। भाई बहनों का सुख बढ़ सकता है, धर्म में आस्था और इंटरेस्ट बढ़ जाएगा। अब बात करते हैं वृषभ राशि की। आपकी राशि से धन और संपत्ति भाव में गोचर व शुक्र का प्रवेश होगा। इससे बार बार गेन होगा। हेल्थ बहुत अच्छी रहेगी, शरीर स्वस्थ, एनर्जेटिक और उत्तम दाम्पत्य सुख मिलेगा। शरीर के सौंदर्य में निखार आ जाएगा, या ये बोल सकता है आप हैंडसम या ब्यूटीफुल लगने लगेंगे। संतान प्राप्ति का भी यही समय हो सकता है यदि आप संतान के बारे में सोच रहे हैं, प्लानिंग कर रहे हैं तो। इस गोचर में शानदार शॉपिंग जरूर होती है। सरकार की ओर से सम्मान प्राप्त हो सकता है या विशेष सुख सुविधाएं प्राप्त हो सकती है। शिक्षा में उन्नति होगी। गाने बजाने, संगीत के क्षेत्र में आपका इंटरेस्ट बढ़ जाएगा और शत्रुओं से राहत मिलेगी। आइए अब बात करें मिथुन राशि की। आपकी मिथुन राशि भाव में फर्स्ट हाउस में ही गोचर व शुक्र का प्रवेश हो जाएगा। इस गोचर से सुख मिलेगा और फाइनेंशियली गेन भी मिलेगा। धन की प्राप्ति और शत्रुओं का नाश होगा, शांति मिलेगी। लेकिन खुद कुछ दुराचार भी कर सकते हैं, गलत जो दिशा की ओर जाने लग सकते हैं। इस गोचर में विवाह और संतान का जन्म का अवसर आ सकता है, यह संभावना है। और जो स्टूडेंट्स हैं उन्हें शिक्षा क्षेत्र में सफलता प्राप्त होगी। सभी प्रकार के मनोरंजन और वैभव विलास जैसे सुख प्राप्त होंगे। जो व्यापारी है उन्हें व्यापार में इंप्रूवमेंट हासिल होगा। और जो लिक्विड पदार्थों का, सुगंधित द्रव्यों का, चाहे परफ्यूम है, चाहे सेंट है, चाहे डिओड्रेंट है, और या फिर वो लोग जो कोई न कोई ढंग से एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री से संबंध रखते हैं, फैंसी गुड्स से संबंधित कामकाज करते हैं, उनकी इनकम ज़्यादा होगी, उनका प्रॉफिट रेशियो बढ़ सकता है या उन्हें ज़्यादा प्रॉफिट हो सकता है। आइए अब बात करें कर्क राशि की। आपकी राशि से नाश भाव में ट्वेल्थ हाउस में गोचर शुक्र का प्रवेश होगा। इससे फ्रेंड सर्कल बढ़ जाएगा, नए नए फ्रेंड्स बन सकते हैं। आमदनी और खर्च दोनों ही बढ़ जाएंगे। भोग विलास के सुख सुविधाओं के साधन प्राप्त होंगे। सुगंधित पदार्थों की प्राप्ति होगी। हालांकि धन संपत्ति बढ़ेगी, परंतु मान सम्मान में आपको कमी देखनी पड़ सकती है।
इसलिए सोसाइटी में जहां पर भी जाएं बहुत संभल करके व्यवहार करें, चाहे हंसी मजाक में भी किसी का अपमान नहीं करें, अपनी रेपुटेशन, अपने स्टेटस का बहुत ज़्यादा ख्याल करें, बहुत ज़्यादा। आइए अब बात करें सिंह राशि की। आपकी सिंह राशि से लाभ भाव में इलेवेंथ हाउस में गोचरवश शुक्र का प्रवेश होगा। इससे इनकम में वृद्धि होगी, यश बढ़ेगा, मान सम्मान में वृद्धि होगी और जो भी कामकाज आप कर रहे हैं या जो भी कामकाज आपके हाथ में है उसमें इजीली सक्सेस मिलने के योग बनेंगे। हायर सोसाइटी में आपका उठना बैठना होने लगेगा, खाने पीने की कोई कमी नहीं दिखाई देगी या कोई कमी नहीं रहेगी और इस गोचर में दाम्पत्य सुखों में वृद्धि होगी। और यदि आप कोई रिलेशनशिप में हैं तो अपने पार्टनर के साथ में गहरी मित्रता के चलते के कारण बहुत प्रसन्नता का अनुभव करेंगे। मित्रों का भी आपको पूर्ण सहयोग प्राप्त होगा। आइए अब बात करें कन्या राशि की। आपकी कन्या राशि से कर्म भाव में टेंथ हाउस में गोचरवश शुक्र का प्रवेश होगा। इससे शरीर में पीड़ा और मानसिक चिंता बढ़ जाएगी, फाइनेंशियल लॉस हो सकता है। आपकी जॉब में या आपके बिजनेस में बार बार ऑब्स्टिकल्स आएंगे, विरोधी बढ़ जाएंगे। जॉब में और आपके एफर्ट्स में आपको सक्सेस मिलने की जगह अनसक्सेस की स्थिति आ सकती है या बहुत ज़्यादा फाइट करनी पड़ सकती है सक्सेस के लिए। समाज से और आपके अपने परिवार से विरोध हो सकता है, स्पेशली स्त्री वर्ग से, चाहे वे घर की महिलाएं हो या ऑफिस की हो, उनसे दुख अपमान की प्राप्ति हो सकती है। सरकारी परेशानियां भी आने लग सकती है। तो आपको शुक्र ग्रह की शांति के उपाय जरूर करने चाहिए। वे उपाय क्या होंगे इस एपिसोड के एंड में मैं विस्तार से बतलाने वाला हूं। आइए अब बात करें तुला राशि की। आपकी तुला राशि से भाग्य भाव में नाइन्थ हाउस में गोचरवश शुक्र का प्रवेश होगा, इसलिए कॉस्टली और लग्जरी सामान की अब प्राप्ति इजीली हो जाएगी। जम करके शॉपिंग हो सकती है, हेल्थ बहुत अच्छी रहेगी और कामकाज में भी आपको आशा से ज़्यादा लाभ मिलेगा। जो आपने जो एज्यूम किया हुआ है, जो आपने सोचा हुआ है, उससे ज़्यादा आपको गेन हो सकता है। कोई स्थायी संपत्ति का लाभ भी आपको मिल सकता है और जो गवर्नमेंट सेक्टर में उन्हें गवर्नमेंट से सपोर्ट मिल सकता है, चाहे वो सपोर्ट आपको गवर्नमेंट क्वार्टर मिलने में ही हो या आपको लोन चाहिए तो आपको लोन मिल जाए। घर में मांगलिक और धार्मिक कार्य संभव है। जीवन साथी द्वारा भाग्य में वृद्धि हो सकती है। फ्रेंड से, बड़े भाइयों से सहायता मिलेगी, लाभ मिलेगा, स्नेह मिलेगा और फाइनेंशियली सपोर्ट भी मिलेगा। और जो लोग देश विदेश में यात्राएं करना चाहते हैं उनकी यात्राएं बहुत ज़्यादा शुभ होंगी या बहुत ज़्यादा जिसको प्रसन्नता देने वाली, खुशी देने वाली वो यात्राएं होंगी। आइए अब बात करें Vrashchik rashi की। आपकी Vrashchik rashi से एट्थ हाउस में मारक भाव में गोचरवश शुक्र का प्रवेश होगा। इससे इनकम की या फाइनेंशियल गेन की प्राप्ति और सुखों में वृद्धि होने लगेगी और आपके जो कष्ट है, जिन समस्याओं को, परेशानियों को आपने अपने ऊपर एक प्रकार से हावी होने दिया है, उनसे आपको राहत मिलने लगेगी।
सुख सुविधाओं की सामग्रियों में या सुख सुविधाओं के इम्पैक्ट में वृद्धि हो जाएगी और आपको अपने परिवार वालों से सुख और पैसा दोनों की प्राप्ति होगी। और जो स्टूडेंट्स हैं उन्हें अपनी एजुकेशन में कोई न कोई सपोर्ट मिलेगा या आपको कोई न कोई लाइन मिल जाएगी। आइए अब बात करें धनु राशि की। आपकी धनु राशि से सेवंथ हाउस में गोचर व शुक्र का प्रवेश होगा और ये गोचर शुभ नहीं माना जाता है। आपकी राशि से सिक्स्थ हाउस, सेवंथ हाउस और टेंथ हाउस में शुक्र का गोचर शुभ नहीं माना जाता है, चाहे वो अपनी खुद की राशि में ही हो। इससे अपमानित होने का भय लगा रहता है। बहुत मेहनत से जीवन यापन होता है या आजीविका का निर्वाह होता है, रोजी रोटी का कोई भी ढंग से धक्का मार के सही जीवन चलता है। जीवन साथी से विवाद या जीवन साथी अस्वस्थ रहने की संभावनाएं बन जाती है। अन्य विपरीत लिंगियों से अर्थात जो दूसरे अपोजिट जेंडर के लोग हैं, फ्रेंड्स हैं, उनसे प्रेम आदि के कारण हानि या अपमान सहना पड़ता है, गुप्त रोगों से कष्ट होता है और यात्राएं बहुत अधिक करनी पड़ती है और उन यात्राओं से लाभ नहीं मिलता है, फायदा नहीं मिलता है। ऐसे में आपको शुक्र की शांति के उपाय जरूर करने चाहिए। आइए अब बात करें मकर राशि की। आपकी मकर राशि से रोग भाव में सिक्स्थ हाउस में गोचरवश शुक्र का प्रवेश होगा। इससे विरोधियों की वृद्धि हो जाएगी या उनकी संख्या में वृद्धि हो जाएगी और उनसे समझौता करना पड़ सकता है या विवश होना पड़ सकता है समझौता करने के लिए। साझेदारों से व्यापार संबंधी विवाद या गलतफहमियां हो सकती है। यात्रा में या दुर्घटनाओं से हानि होती है। शारीरिक कष्ट मिलता है या विशेष रूप से शारीरिक कष्ट मिलता है और ऐसे समय में जीवन साथी भी मुंह फेर लेता है। तो आपको भी शुक्र की शांति के उपाय जरूर करने चाहिए। वो उपाय क्या होंगे ये इस एपिसोड के अंत में आपको पता चलेगा। आइए अब बात करें कुंभ राशि की। आपकी कुंभ राशि से पंचम भाव में शिक्षा और संतान भाव में गोचर व शुक्र का प्रवेश होगा। इससे संतान से प्रेम बढ़ेगा, फाइनेंस की यश की प्राप्ति होगी, लाइफस्टाइल और रहन सहन बहुत शानदार हो जाएगा, बहुत अच्छे ढंग से खाना पीना होगा, सिंपल वे में स्टेटस इंप्रूवमेंट होने लगेगा, शत्रुओं पर विजय प्राप्त होगी, एंटरटेनमेंट में अधिक इंटरेस्ट आने लगेगा, संतान के जन्म का अवसर आ सकता है यदि आप प्लान कर रहे हैं या यदि आपने सोचा हुआ है तो। और यदि आप कोई रिलेशनशिप में तो आपके पार्टनर से संबंध पक्के रूप में बन सकते हैं। जो स्टूडेंट्स हैं उनको परीक्षाओं में बहुत शानदार सफलता मिलने के योग हैं। आइए अब बात करें मीन राशि की। आपकी मीन राशि से सुख भाव में फोर्थ हाउस में गोचर व शुक्र का प्रवेश होगा। इससे अधिकांश जो आपकी कामनाएं वो पूर्ण हो सकती है और फाइनेंशियली राहत मिलने के योग भी बनेंगे। भोग विलास, ऐशो आराम के साधन, सामग्री, वाहन आदि की प्राप्ति हो सकती है। संबंधियों से सहायता प्राप्त होगी। जनता से संपर्क या जनता से प्रेम बढ़ेगा, स्नेह मिलेगा। मन और तन दोनों में आपको ताकत की अनुभूति होगी। हर व्यक्ति के मन में सांसारिक सुखों की इच्छा बहुत प्रबल रूप से होती है। वह बहुत अच्छा घर, बहुत अच्छा वाहन, बहुत अच्छे कपड़े, अच्छा जीवन साथी और अन्य भौतिक सुख सुविधाओं की कामना करता है। और क्योंकि शुक्र को इन सभी सुखों का कारक माना गया है, इसलिए शुक्र की कृपा से इनकी प्राप्ति हो सकती है। यदि आपकी कुंडली में, चाहे वो जन्म कुंडली हो, राशि कुंडली हो या गोचर कुंडली हो, शुक्र पीड़ित या कमजोर है तो जीवन में भौतिक सुखों में कमी आ सकती है। ऐसी स्थिति में शुक्र ग्रह की शांति के उपायों को अपना करके राहत प्राप्त कर सकते हैं। वे उपाय कौन-कौन से, अब मैं आपको समझा रहा हूं। सबसे पहला उपाय कि आप दुर्गा सप्तशती का पाठ करें और उसमें भी देवी कवच का पाठ सबसे ज्यादा शुभ रहेगा, जो कि आरंभ में ही आ जाता है। जो लक्ष्मी का या लक्ष्मी का पाठ या पूजा उपासना करना चाहते हैं वे श्री सूक्त का पाठ कर सकते हैं। हर दिन शंख में जल भर करके लक्ष्मी जी पर अभिषेक करें। श्री सूक्त का मंत्र जाप कर सकते हैं तो बहुत अच्छा है, और नहीं तो फिर ओम श्रीम श्रीयै नमः, ये बहुत छोटा सा मंत्र है, वो मंत्र आप जाप कर सकते हैं। जब अभी अभिषेक करें तो साथ साथ में वो मंत्र भी बोलते रहें। हर शुक्रवार की सायंकाल में सफ़ेद पुष्पों से या कमल के पुष्पों से लक्ष्मी की पूजा उपासना करनी चाहिए, उनको वो पुष्प अर्पित करने चाहिए। शुक्रवार को रात के खाने में आपको खीर बना करके लक्ष्मी जी को भोग लगा करके सभी परिवारजन ग्रहण करें। ये अपने घर में आप नियम बना लें हर शुक्रवार को डिनर में खीर बनाने का। अब मैं जो मंत्र बता रहा हूँ उसमें से जो भी मंत्र आपको इजी लगे वो मंत्र का जाप आपको करना चाहिए। ओम शुम शुक्राय नमः, और या फिर शुक्र का बीज मंत्र ओम द्राम द्रीम द्रोम सह शुक्राय नमः। अष्टलक्ष्मी कवच धारण कर सकते हैं या दस महाविद्या कवच धारण कर सकते हैं, और आप चाहें जो सामर्थ्यवान है वो दोनों ही कवच का एक साथ में जो पेंडल बना करके कवच बना करके भी धारण कर सकते हैं, यह आपके ऊपर डिपेंड करता है। हर शुक्रवार की सायंकाल में आप चांदी, स्फटिक, चावल, दूध, दही, घी, सफ़ेद चमकीला कपड़ा, सफ़ेद चंदन, इत्र, सफ़ेद ज्वार या आप चीनी, बतासे, मिश्री, श्रृंगार सामग्री या सफ़ेद मीठी वस्तुओं का दान कर सकते हैं। यदि शुक्र का दान भरणी नक्षत्र, पूर्व फाल्गुनी नक्षत्र या पूर्व आषाढ़ा नक्षत्र में करें तो और ज़्यादा श्रेष्ठता रहती है और ज़्यादा शुभता आती है। शुक्रवार के दिन पुरानी किताबें या पुराने जूते किसी गरीब को, जरूरतमंद को दान करने से आपका सोया हुआ भाग्य जाग सकता है या उसे जगाया जा सकता है। शुक्रवार के दिन आपका पुराना फर्नीचर या पुराने बर्तन किसी जरूरतमंद को देने से आपके घर में कोई भी प्रकार की कमी नहीं रहेगी। ये आशीर्वाद या ये कृपा आप लक्ष्मी जी से मांग सकते हैं। ये छोटे से प्रयास से आप पर वो विशेष कृपा बनी रह सकती है। आइए अब बात करते हैं शुक्र ग्रह से बनने वाले योगों के बारे में। मालव्य योग, लक्ष्मी नारायण योग, लक्ष्मी योग, सरस्वती योग और श्रीनाथ योग, ये शुक्र से योग बनते हैं। यदि किसी व्यक्ति की कुंडली में, जातक की कुंडली में शुक्र, चंद्रमा और बृहस्पति यदि केंद्र में हो, फर्स्ट, फोर्थ, सेवंथ और टेंथ हाउस में होते हैं, तो वह व्यक्ति जीवन भर सुख सुविधा भोगने वाला जीवन जीता है।
यदि किसी व्यक्ति की कुंडली में, जातक की कुंडली में लग्न में सूर्य और चंद्रमा हो और बारहवें भाव में ट्वेल्थ हाउस में शुक्र है तो वह व्यक्ति धनवान होता है। यदि किसी की कुंडली में लग्न से ट्वेल्थ हाउस में अर्थात आपकी कुंडली के ट्वेल्थ हाउस में शुक्र है तो आप राजयोगों का सुख भोगेंगे ही। जिस जातक की कुंडली में शुक्र मीन, वृषभ या तुला राशि के पहले, चौथे या सातवें और दसवें भाव में स्थित हो अर्थात केंद्र में स्थित हो तो जीवन उसका खुशहाल बना रहता है। यदि किसी जातक की कुंडली में शुक्र धनु या मीन राशि में हो और बृहस्पति की दृष्टि उस पर हो तो व्यक्ति का वैवाहिक जीवन सुखी रहता है। यदि किसी जातक की कुंडली में शुक्र मिथुन या कन्या राशि में हो और उस पर चंद्रमा की दृष्टि हो तो व्यक्ति जीवन भर राजा के समान आनंद भोगता रहता है। यदि कोई भी व्यक्ति की कुंडली में, जातक की कुंडली में चौथे भाव से चंद्रमा, बुध और शुक्र का संबंध हो और साथ ही इन तीनों ग्रहों का लग्न से भी संबंध हो तो कुंडली में महाराजा योग बनता है, जातक के पास में अपार धन संपदा होती है। तो आपकी अपनी कुंडली में कौन-कौन से राजयोग है ये आप भी जान सकते हैं यदि आपके पास में राजयोग की कुंडली हो। तो ये था शुक्र का मिथुन राशि में गोचर फल। आपको ये जानकारी, ये उपाय कैसे लगे हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बतलाएं। और ये राशिफल या ये गोचर फल आपकी जन्म कुंडली में से एक ग्रह चंद्रमा को आधार बना करके मैंने बतलाया है। आप चाहें तो अपनी जन्म कुंडली के माध्यम से उस संदर्भ में भी इस राशिफल को और सटीकता से जान सकते हैं। और मैं हमेशा कहता हूं कि जब जीवन में समस्याएं ज़्यादा हो, जब भविष्य में झांकना हो, जब कोई बहुत बड़ा डिसीजन लेना हो तो अपनी कुंडली का विश्लेषण जरूर करवाना चाहिए। और सामान्य व्यक्ति को वर्ष में एक बार अपनी कुंडली का विश्लेषण करवा लेना चाहिए। और जो बहुत बड़े बिजनेसमैन हैं जिनका एक डिसीजन ही लाखों करोड़ों का होता है, उन्हें हर बहुत बड़ी डील से पहले भविष्य में झांक लेना चाहिए, सही समय ढूंढ करके आगे बढ़ना चाहिए। और यदि समय प्रतिकूल है, अच्छा नहीं है, तो सेफ साइड में रहना चाहिए ताकि नुकसान कम से कम हो। चाहे फेस टू फेस मिले या चाहे घर बैठे हुए आप टेलीफोनिक कंसल्टेंसी के माध्यम से भी अपनी जन्म कुंडली का विश्लेषण करवा सकते हैं। उसके लिए स्क्रीन पर जो नंबर दिए हुए हैं उस पर संपर्क स्थापित करना है। इंडियन स्टैंडर्ड टाइम में सुबह 10 बजे से शाम को 6 बजे तक, तो उस समय स्टाफ रहने से आपको रेस्पॉन्स मिलेगा। मैं कामना करता हूं कि आप स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें और सुरक्षित रहें। अपना और अपने परिवार का, घर के छोटे-छोटे बच्चों का और घर की महिलाओं का बहुत सम्मान करें, बहुत ध्यान रखें, ख्याल रखें। आप सभी को मेरा नमस्कार, बहुत बहुत शुभकामनाएं। ईश्वर आपकी रक्षा करे, माँ दुर्गा आपकी रक्षा करे। बहुत बहुत धन्यवाद।